नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों, RCB टीम के सभी फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई चौथे मुकाबले से, जहां पर उन्होंने इस मैच में मुंबई इंडियंस को हरा करके एक और जीत हासिल कर ली है। RCB टीम के चार मैचों में ये जो है लगातार तीसरी जीत है, तो टीम के सभी फैंस काफ़ी खुश हैं, टीम की बहुत ज़्यादा तारीफ़ें भी हो रही हैं। हालांकि RCB टीम अगले मैच से और ज़्यादा मजबूत होने वाली है, कुछ बड़े बदलाव होंगे टीम में, प्लेइंग इलेवन में एक बड़े खिलाड़ी की वापसी होने वाली है, तो इसके बारे में हम सारी बातचीत आगे इस वीडियो में करेंगे। अगर आप भी RCB टीम के फ़ैन हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए। वहीं दोस्तों, हमारे चैनल पर नए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि ऐसी ही डेली अपडेट्स आप तक हमेशा पहुंचती रहे। ओनली RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, अगर उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो याद से ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ भी आपको RCB टीम से जुड़ी और cricket की हर एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ लगातार मिलती रहती है। तो भाइयों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाइए वहाँ पर उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, कल हुए RCB और एमआई के मैच में मेरे कप्तान थे अनुज, जिन्होंने WINZO ऐप पर मुझे ढेर सारा कैश जितवा दिया है।
cricket नॉलेज का सही इस्तेमाल करके WINZO फैंटेसी पे पैसे जीतने हैं तो इस आईपीएल WINZO फैंटेसी पे बनाओ अपनी टीम और जीतो ढेर सारे लाखों कैश रिवॉर्ड्स। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, WINZO ऐप को डाउनलोड करो और फैंटेसी लीग पे जाकर बनाओ अपनी टीम। डर है टीम में चेंजेस का, कौन है इन कौन है out, last minute player injuries, ground pitch conditions में चेंज जैसे पचास तरीके के टेंशन्स का, तो WINZO फैंटेसी वॉर पे सपोर्ट करो हमारे एक्सपर्ट्स की टीम से और जीतो कैश रिवॉर्ड्स। इसमें जीतने के चांसेस भी फिफ्टी परसेंट है। बिंदास एक्सपर्ट सेलेक्ट करो और मैच देखो बिना टेंशन के। आपके एक्सपर्ट की टीम जीतती है तो आप भी जीतोगे। मैच के बाद अपनी विनिंग्स जो है विड्रॉ करो सीधा पेटीएम बैंक अकाउंट या फिर यूपीआई से। डाउनलोड करो WINZO मेरे लिंक से और दोस्तों पाओ पचास आर एस का बोनस कैश।
IPL 2022 में RCB टीम ने अपने चौथे मैच में मुंबई इंडियंस को सात विकेटों से हरा दिया। इस मैच में RCB टीम के लिए अनुज रावत ने और विराट कोहली ने शानदार पारियां खेली। इस मैच में अनुज रावत ने RCB टीम के लिए बल्लेबाजी करते हुए छियासठ रनों की शानदार पारी खेली, जिसमें उन्होंने छः लंबे लंबे छक्के भी लगाए। इसके अलावा दोस्तों, विराट कोहली ने अड़तालीस रनों की पारी खेली, छत्तीस गेंदों का सामना किया। इन दोनों ही बल्लेबाजों ने RCB टीम को जीत दिलाई, RCB टीम की बल्लेबाजी को संभाला और अंत में टीम को जीत मिली। तो भाइयों, इस जीत के बाद RCB टीम से जुड़ी बड़ी खुशखबरी ये आ रही है कि अब अगले मैच में शायद से जॉश हेजलवुड की वापसी हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, पहले से ही अपडेट आ रही थी जॉश हेजलवुड बहुत जल्दी भारत पहुंचने वाले हैं और चेन्नई के खिलाफ मैच के लिए वो सिलेक्शन के लिए अवेलेबल रहेंगे। चेन्नई के खिलाफ RCB टीम को अगला मुकाबला बारह अप्रैल को खेलना है, यानी कि दो दिन बाद ही होने वाला है। तो ऐसे में जॉश हेजलवुड जो है शायद से अवेलेबल रह सकते हैं इस मैच के लिए, ऐसी अपडेट फिलहाल आ रही है। हालांकि कुछ भी आधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है, ये मात्र एक खबर आ रही है। हम सभी को पता है कि मैक्सवेल ऑलरेडी वापसी कर चुके हैं। इस मैच में उन्होंने एक शानदार रनआउट किया।
और दो चौके लगाकर RCB टीम को जीत भी दिलाई। लेकिन दोस्तों जॉश हेजलवुड के आने से RCB टीम की प्लेइंग इलेवन और ज़्यादा मजबूत नजर आएगी। जो फिलहाल गेंदबाजी में थोड़ी बहुत गलतियां हो भी रही हैं वो बिल्कुल होती हुई दिखाई नहीं देंगी। जब जॉश हेजलवुड RCB टीम के प्लेइंग इलेवन में आएंगे तो वहाँ शायद से डेविड विली को बाहर जाना पड़ेगा, फिर वो हमें खेलते हुए नज़र नहीं आएंगे क्योंकि जॉश हेजलवुड टीम में आ जाएंगे। अब देखना ये होगा कि हेजलवुड क्या अगला मुकाबला खेल पाते हैं या फिर नहीं। जैसे ही और कोई अपडेट आती है तो मैं आपको वीडियो बना के बताऊंगा। लेकिन दोस्तों RCB टीम के लिए खुशखबरी यही है कि वो चार में से लगातार तीन मैचेस जीत चुके हैं और अंक तालिका में तीसरे स्थान पर भी पहुंच चुके हैं। अगर ऐसे ही RCB टीम मैचेस जीतती रही तो उन्हें चैंपियन बनने से कोई नहीं रोक सकता। अभी के लिए इस वीडियो में इतना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।